हेलो फ्रेंड्स अनदर यावर मोस्ट वेलकमीन आवर यूटूब चैनल तो फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ डिसकसन करूंगा यहां पर एक सूपर इंपोर्टेंट ट्रिक आयोनाइजेशन एनरजी या आयोनाइजेशन पोटेंशल से रिलेटेड जिसक इसको हिंदी में बोला जाता है आईनन विभव या आईनन उर्जा अगर आप जैई नीट या एमस के स्टूडेंट्स हो तो आपको पता होगा कि मेक्जिमम टाइम एक्जाम के अंदर यहां से वन कोशन पूछा जाता है तो यह वीडियो आपके लिए बहुत ज्यादा इं में बट वो सारी लेक्चर एक तरफ और आज की यह 5-10 मिनट की वीडियो एक तरफ आपके सारे कंसर्ट के लियर कर देगी आपको जो भी कोशन लगाना हो सारे कोशन लगेंगे इस ट्रिक से कितना भी बड़ा एकसेप्शन हो सारे एकसेप्शन इस ट्रिक के अंदर है तो मैं आपसे 100% गारेंटी के साथ कह रहा हूं कि आपको कितना भी टप कोशन मिल जाए आप इस ट्रिक से करेक्ट कर पाऊगे तो आप इस ट्रिक को अपनी नोट बुक में जरूर शाप लेना ओके तो आप मैं स्टार्ट करता हूं सबसे फर्स्ट तो मैंने इस वीडियो को य इस टीन चिजें होती है एक ऊचल एक और एक व्लोक और यक तीं टी ब्लोक इन तीनों से कॉष्ण फूछा जाता है हमेसा तो आप देखिए एस लिकरने आपको आमेसा इसzingर्य को अप्लाई करना है जो आई पी यह जो पाई के छिया होता है इन वेस ट्रपोर्ट नाव मैं मैंने यहां पर दो एक्जम्पल लेके भी बता दिया सबसे फर्स्ट एक्जम्पल यह आता है हमारे P-Block से हेलोजन फेमिली के elements आप देखें यहां पर फ्लोरीन क्लोरीन ब्रोमीन आयोडीन यह है हेलोजन फेमिली के हमारे Elements है यहां पर साइज किसका ज्यादा होता है maximum साइज होता ह। आई आई इडीन का तो आप देख सकते हो यहां पर इसका साइज जड़ा तो इसका आई क्या हो जाएगा सबसे कम हो जाएगा फिर आप देखें यहांप हमारे S-Block का जो कि हमारे फ्रस्ट ग्रुप का एलिमेंट है लीथियम सोडियम पोटेश्यम रूबेडियम और सीजियम सीजियम का साइज सबसे ज्यादा तो इस कंडिशन में इसका आई क्या हो जाएगा सबसे कम हो जाएगा यह नोर्मल कोशन है नोर्मल कोशन बहुत ही कम पूछे जाते हैं बट कोशन पूछे जाते एक्सेप्शन से देखिए आपका फ्रस्ट एक्सेप्शन अपवाद जो की अब तक टोटल एक जम में दो बार पूछा जा चुका नीट के अंदर आपको पता हो तो देखिए एलिमेंट से एलुमीनियम और गेलियम यहां देखिए एलुमीनि यहां गेलियम का जादा होना चाहिए था यहां से इक कोशन तो यहां से यह पूछा जाता है तो आप इसको याद रखने अपनी नौट बुक में नोट कर लिजिए एस और पी ब्लोक कंप्लिट होता है फिर आता है हमारा डी ब्लोक देखो डी ब्लोक के लिए मैंने यहां आप ट्रोटल तीन ट्रिक तैयार किये सारे गुरूप इसके अंदर आ जाएंगे डी ब्लोक सबसे ज्यादा इंपोटेंट रहता है आप लोगों के लिए तो देखिए यहां पर मैंने इसको सबसे फ़र्श्ट लिया यहां पर गुरूप तरी के लिए गुरूप तरी का अग यहां पर 3D की आईपी सबसे ज्यादा फिर 4D की और उससे भी कम 5D की यानि कि 3D की सबसे ज्यादा उससे कम 4D की उससे भी कम 5D की आपको elements याद होने चाहिए प्रियोडिक टेबल पूरा पड़ा चुका वहां जाके देखिए आप पर प्रियोडिक टेबल आनी चाहिए अगर प्रियोडिक टेबल नहीं आती तो सोच लीजिए आप पर chemistry नहीं आती फिर देखो आपको विस एक चीज़ रटनी है यहां पर गुरूप को तो रटना यहां पर आप टा रटी शॉक्त लिए इस और आप देख सकते हो को आपको पता होना जीय है यह आप का आता यहां पर टेंथ गूरूप के अलीमेंटस है तो आप देखिए यह पर नीकिल पेलेडियम और यहां पर क्या प्लैटीनम इस कंदिशन में यहां पर निकल क्या हो आप यह ट्रिक को देखिए यहाँ पर यह आपको ग्रूप याद रखना है यह थर्ड ग्रूप यहाँ पर कंप्लीट 4 5 6 10 ग्रूप कंप्लीट फिर इसके अलावाद जितने भी ग्रूप बचते हैं सारे ग्रूप इसके अंदर आ जाएंगे डी ब्लोक वाले 7 8 9 11 12 ग्रूप से जेंबं कंप्लीट होता है अब आती सूपर सूपर इंपर्टेंट सेंजिशन प्रूप यहोगी झहां जाते रहें सकते हैं've और सेंखरोव्या रही हो तो अच्छल की स्चलिशन से हorang आतीजिख निखर अगर आपको समझने में प्रोग्लम होती है तो सबसे बेस्ट आप इस ट्रिक को याद रखिए सबसे पहले आपको ट्रिक बता दू एंट 255 एंट 255 यह हमारी ट्रीक है अब यह मैंने कैसे बनाई आप देखिए आप फ्रस्ट प्रियोड के आपको बनाई यह फिर 55255 आप यह तो बना लोगे बिलकुल आसान एश्कोड को आपको याद रखना होगा फिर बात आ जाती है अब हम पंपेर कैसे करें रखो तो देखो आपको ज्यां रखना है इधर के साइड से चलो आप जो फाई होता है दोगो आपको इधर की साइड स करने रखना यह तो यह तो यह जो फाइव नंबर है इसके लिए यह यह रखना फिर आजाता आपकर आपको इसका reverse करना तो का फिर आजाता फिर एगा रहेगा सेम सेम टू सेम एरो आ जाएगा पुर के लिए वही यह वाला साइन फिर बाकी एन का सबसे अलएगा आप इसको आसानी से याद रख लोगे तो देखो बिलकूल कितनी सिंपल ट्रीक आप इसको आरम से कर सकते हो यहां पर बिल्कूल साइज कम होता जा रहा तो आई ह नेट्रोजन और ऑक्सिजन में आप यहां पर कैसे कंपेर करो तो देखो जब इतना सारा डिटेल में जाना है आपको तो प्लीज आप प्रियोडिक टेबल वापे प्लेलिस्ट में जाईए और ओपन कीजिए हमारी चैनल की आपको वह सारा मैंने बिल्कुल अच्छे से एक्स्प्लेंड किया आपको मिल जाएगा बट एक छोटी सी ट्रिक ती जो मैंने आपको पूरी बता दी हाई होप आपको यह ट्रिक पसंद आई होगी अगर यह ट्रिक पसंद आई हो तो आप इस वीडियो को लाइक करो और प्लीज सेयर करके जरूर जाना और मुझे कमेंट में बताना आपको ट्रिक कैसी लगी और आप कोशिंस करके देखना कोप्रिक करके देखना आप पर सारे शंद होंगे आप जाओ अभी और प्रेडियो टेबल उपन करो आपको अपया सारे कोशन करते आपकोब जाके आप अपगे're को तो कर सारे सारे लेना ओके तिंक्यू सो मच गाईज यहां तक पहुंचने के लिए अगर आपने इस वीडियो को पूरी देखी तो यहां पर आपका ही भला होगा आपके लिए बहुत अच्छा हुआ यहां पर जो लोग सुर्व में वीडियो को देखके बग गए थे उनका नुक्सान होने व यहां हम कर अजता ही। इस वेगका ले अगर बोला हा, अंब धछर तो हुआ कै और प्रेख़र को आपके ग llegóatinव में गर साफब्रेश